आपके ऊपर किस दिव्य शक्ति का आशीर्वाद है? दिल से चुनिए माता रानी की कोई एक चरण। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब खुश होंगे, सेहतमंद होंगे और अपने जीवन में आगे बढ़ रहे होंगे। हमारी ईश्वर से प्रार्थना है कि आपके मन की सारी इच्छाएँ पूरी हो जाएँ, आप जो भी चाहते हैं वो सब आपको मिल जाए, ऐसी हमारी ईश्वर से प्रार्थना है। फ्रेंड्स, आज बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेकर आए हैं आपके लिए कि आपके सिर पर किस दिव्य शक्ति का आशीर्वाद है। दिल से चुनिए माता रानी की कोई एक चरण। आपकी स्क्रीन पर माता रानी के चरण दिखाई दे रहे हैं, एक लाल कलर के, एक गोल्डन कलर के हैं। तो बस आपको चुन लेना है एक चरण और सबसे पहले गहरी लंबी सांस लेके मन को शांत करके ईश्वर से प्रार्थना करना है कि वो आपको सही पाइल चूज़ करने में मदद करें, ताकि जो रीडिंग है उस वो आपको सही सही मैसेज मिल सके उसके माध्यम से। और हमारी भी कोशिश यही रहती है कि आपके जीवन में एक पॉजिटिव एनर्जी का संचार हो जाए। तो बस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में राधे राधे, जय महाकाल, जय श्री कृष्णा लिखना बिल्कुल ना भूलें। तो उम्मीद है आपने चुन ही लिया होगा। तो जिस किसी ने भी चुना है लाल चरण को, माता रानी के लाल चरण जिस किसी ने भी चुने हैं उनके लिए टैरो कार्ड आज यही मैसेज लाए हैं फ्रेंड्स कि उनके जो भी इष्ट हैं, आप जिस भी शक्ति को मानते हैं उनसे आपका कनेक्शन बनता है और फिर टूट जाता है। ये बार-बार होता है क्योंकि आपकी जो आस्था है वो डगमगाने लग जाती है। आप अपने मन को एकाग्रचित नहीं रखते हैं, हर बार आपको कंफ्यूजन रहता है, कभी इन ईश्वर की आप भक्ति कर रहे हैं, कभी किसी और मंदिर में जाके भक्ति कर रहे हैं। ये आप हर बार जब किसी से भी कुछ सुन लेते हैं कि वहाँ पर जाने से इच्छाएँ पूर्ण हो रही हैं तो आप वहाँ जाते हैं, फिर किसी से सुना तो किसी और मंदिर जाते हैं। इस तरह से आपकी जो श्रद्धा भक्ति, जो आपकी आस्था है वो एक ईश्वर पर नहीं टिकी रहती है, बदलती रहती है। तो वो जो आपके ऊपर जिस भी दिव्य शक्ति का आशीर्वाद रहता है वो आपसे कनेक्ट होते हैं और फिर, फिर दूर हो जाते हैं। इस तरह से कई बार होता है। आपको एक उदाहरण दे देते हैं फ्रेंड्स की दो नावों में एक साथ पैर रखकर आप सफ़र नहीं कर सकते, आप यात्रा नहीं कर सकते। अगर आप सफल यात्रा चाहते हैं तो आपको एक नाव में ही बैठकर यात्रा करनी होगी।
तो आपको अपने मन को सबसे पहले एकाग्रचित करना है, अपनी आस्था एक ईश्वर पर रखें। आप जाएं सब जगह, जहाँ भी जो कह देते हैं वहाँ चले जाते हैं। इससे आपकी कोई भी इच्छा पूर्ण हो जाए या आपको तो हर थोड़ी देर में आप ईश्वर बदलते रहें, आस्था अपनी बदलते रहें, अपने इष्ट पर आपको विश्वास रखना होगा, उस शक्ति पर विश्वास रखना होगा। एक बात आपको बता दें दोस्तों कि सारे जितनी भी शक्तियां हैं, जो भी हैं, उनके रूप अलग-अलग नज़र आते हैं। आप जिस भी धर्म के हैं, सब में शक्ति एक ही है, एक ही शक्ति है और किसी भी रूप में आप उन्हें मानें वो आपसे कनेक्ट होंगे। अगर आप पूरे श्रद्धा भाव से, पूरी आस्था से आप उन्हें मानेंगे, उनकी पूजा आराधना करेंगे, उनसे प्रार्थना करेंगे, तो वो आपके ऊपर ज़रूर आशीर्वाद रखेंगे अपना। आप किसी से कुछ भी सुने, ठीक है, आप बोल दें कि हाँ मुझे भी श्रद्धा है वहाँ पर, आप हाथ जोड़ लें और अपने इष्ट पर से अपना भरोसा बिल्कुल भी ना गंवाएं। दोस्तों, टैरो कार्ड बता रहे हैं कि आपके घर में कुछ वास्तु दोष है, कुछ वास्तु दोष है आपके घर में। हो सकता है आपका जो पूजा स्थल है वो गलत दिशा में हो, या जो आप पूजा करने जब आप बैठते हैं तो आप किस दिशा में अपना फेस करके बैठते हैं, ये थोड़ा सा आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। हमेशा आपको ईशान कोण में यानी उत्तर पूर्व दिशा में बैठ के ही पूजन करना है। आपका फेस है वो पूर्व में होना चाहिए, दक्षिण दिशा में मंदिर नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये दक्षिण दिशा जो होती है वो यमराज की दिशा होती है। तो आपको जो करना है, सबसे पहले जो वास्तु दोष आपके में दिखाई दे रहा है, जो टैरो कार्ड बता रहे हैं कि पूजा स्थल में कोई वास्तु दोष हो सकता है, तो आपको बस सबसे पहले ये ध्यान देना है कि आप पूर्व दिशा में भी मंदिर बना सकते हैं और उत्तर दिशा में भी मंदिर बना सकते हैं। कुछ वास्तु दोष अगर आपको लग रहा है जिसकी वजह से आपको वो परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, तो उनको दूर करने के भी छोटे-छोटे उपाय होते हैं, आप उन पर ध्यान दें। जब भी घर में पोछा लगाएं दोस्तों, तो उसमें समुद्री नमक डाल दें, थोड़ा सा नमक डालें और फिर घर में पोछा लगाएं। इससे क्या होता है कि आपके घर की निगेटिव एनर्जी सारी दूर हो जाती है। और कपूर भी आप अपने घर में जला सकते हैं, जल जलाना ही चाहिए आपको चारों दिशाओं में। कहती हूँ मैं हमेशा कि लौंग कपूर का धुआं करें, उनको चारों दिशाओं में धूप बत्ती करें आप, तो भी आप चारों दिशाओं में घर के चारों कोनों में ले जाकर उसका धुआं करें। इससे घर पवित्र होता है, जो भी वास्तु दोष हैं वो दूर हो जाते हैं।
फ्रेंड्स, ऐसा भी लग रहा है कि आपका जो मन है वो एक जगह स्थिर नहीं होता है, बहुत कंफ्यूजन है। जैसे आप अपने ईश्वर को बदलते रहते हैं, कभी महादेव की पूजा कर रहे हैं, कभी आप माता रानी के भक्त बन जाते हैं, तो कभी आप किसी और का सुन लेते हैं तो आप उस मंदिर चले जाते हैं, वहाँ नारियल चढ़ाते हैं, किसी और मंदिर में सुन लिया तो वहाँ प्रसाद चढ़ाते हैं। इस तरह से आप अपने मन को स्थिर नहीं रखते। तो आपको बस यही करना है कि अपनी पूरी श्रद्धा भक्ति से, पूरे भाव भक्ति से आप पूजा अर्चना करें। जब भी आप पूजा करें सबसे पहले मन को शांत करें। आप सुबह जल्दी उठें दोस्तों, और फिर अपने नहा धोकर अच्छे से जो आपका पूजा स्थल है वहाँ पर बैठकर भगवान की भक्ति करें और पूजा जब पूरी हो जाए तो भगवान को साष्टांग प्रणाम करें। ये आपका ऐसा नियम आप बना लें, उसके बाद ही आप दिन की शुरुआत करें, कुछ और काम करें। सबसे पहले आपको यही करना है, अपने ईश्वर की पूजा भक्ति करनी है। मंदिर जा सकते हैं आप, जिस भी ईश्वर को आप मानते हैं, जो भी आपके इष्ट हैं, आप उनके मंदिर जाएं। आप महादेव की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, ऐसा दिख रहा है कि टैरो कार्ड बता रहे हैं, महादेव की कृपा आप पे बनी है और माता रानी का भी आशीर्वाद आपके सर पर है। तो समय बहुत अच्छा है आपका, आपके पास जो अभी है वो कोई कम नहीं है, बहुत अच्छा समय है, इसको अच्छे से आप उपयोग करें और अपने इष्ट पर अपनी आस्था बनाकर रखें, क्योंकि ईश्वर आपके साथ हैं, वो आपको किसी भी मुसीबत से बचाते रहते हैं। आपको बस अपने इष्ट पर पूरी आस्था, श्रद्धा, भक्ति रखना है। उनको बदलने से आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। आपको अगर सफल यात्रा करनी है तो एक ही नाव पर पैर रखना होगा। बस आप अपना कनेक्शन उनके साथ बनाएं, आप उन्हें पूरे तरह से अपना कहना चाहिए समर्पण आपको अपने इष्ट के प्रति रखना होगा। फिर आप देखें कि उनका भी आशीर्वाद आपको ज़रूर मिलेगा। अब जिस किसी ने भी चुना है पाइल नंबर टू को, गोल्डन चरण माता रानी के, उनके लिए बता दें टैरो कार्ड क्या कह रहे हैं। दोस्तों, टैरो कार्ड यही बता रहे हैं कि आपके ऊपर जिस ईश्वरी शक्ति का हाथ है, जिस दिव्य शक्ति का हाथ है, वो आपके लिए नई नहीं है, आप उन्हें मानते हैं। बस आपकी थोड़ी आस्था जो है, आपकी जो पूजा भक्ति है, उसमें कहीं ना कहीं कुछ कमी रह जाती है। आप माता रानी के भक्त हैं और आपके ऊपर माता रानी की कृपा तो रहती है, लेकिन लेकिन आप कुछ गलतियाँ बोलना चाहिए कि अनजाने में कुछ गलतियाँ आप कर देते हैं तो उन पर आप थोड़ा सा सुधार कर लें तो माता रानी का आशीर्वाद आपको ज़रूर मिलता रहेगा। आप महादेव के भी भक्त हैं, ऐसा भी दिख रहा है। और कहीं ना कहीं श्याम जी आपके ऊपर अपना आशीर्वाद बनाए हुए हैं। बस आपको करना क्या है, देखिए फ्रेंड्स, आपको लड्डू गोपाल की आपके घर में मूर्ति होगी, आप उनकी पूजा करते हैं, अच्छे से कीजिए पूजा और सुबह शाम धूप बत्ती कीजिए। कुछ वास्तु दोष हैं जिसकी वजह से आपको कुछ आर्थिक परेशानियाँ हो रही हैं आजकल। आपको करना क्या है, आपको बस यही करना है कि सबसे पहले सुबह सुबह आपको अपने पूजा स्थल को साफ करके भगवान को स्नान करा के और उनकी पूजा आराधना करनी है। चैंटिंग अगर आप करते हैं, किसी मंत्र का आप जाप करते हैं तो आपका मन बहुत भटकता है, तो आपका ध्यान जो है वो पूजा में अगर नहीं लगेगा तो आपको कैसे उस दिव्य शक्ति से आपका कनेक्शन बनेगा, कैसे उनका आशीर्वाद मिलेगा। आपको अपने मन को शांत करना है। अगर हो सके तो आप थोड़ा मेडिटेशन किया कीजिए, ओम नाम का जाप किया कीजिए। उससे आप मेडिटेशन करने से, ओम नाम का जाप करने से आपका जो मन है वो भटकाव बंद हो जाएगा। फिर आप अपने दिन की शुरुआत करेंगे तो देखेंगे कि आपके दिन भर में सारे काम अच्छे से होंगे, आप अच्छे से काम कर पाएंगे। जो भी काम आप करने जाते हैं ईश्वर से आशीर्वाद लें। जो भी आपको मिला हुआ है दोस्तों, अभी ऐसा नहीं है कि आपकी स्थिति बहुत ख़राब है, आपको बहुत कुछ मिला है लाइफ में, बहुत सफलताएं आपको मिली हैं, तो उनके लिए हमेशा उस ईश्वर के लिए धन्यवाद किया कीजिए। हमेशा उनसे शिकायतें करते रहें, उनसे हमेशा मांगते रहें, ये अच्छी बात नहीं है। तो हमेशा भगवान से धन्यवाद करें और जब भी किसी काम के लिए जाएं उनसे आशीर्वाद लेकर जाएं। आपके घर में जब भी आप पूजा करते हैं आप किसी आसन पर बैठकर करें, ज़मीन में खड़े होकर पूजा नहीं करना पड़ती है। आप आसन बिछाएं, अच्छे से बैठें, अपने माथे पर तिलक लगाएं। अगर आप जेंट्स हैं तो और लेडीज़ हैं तो बिंदी लगाएं और फिर आप पूजा करें। अपने सिर को कवर करके आरती करनी चाहिए हमेशा। और जब पूजा समाप्त हो जाए तो आप भगवान को प्रणाम जरूर करें और आशीर्वाद मांगें कि आप दिन भर मेरे ऊपर आशीर्वाद बना के रखेंगे। फ्रेंड्स, बहुत अच्छा है आपका भविष्य और बेस्ट ऑफ लक कहना चाहेंगे आपके लिए, क्योंकि ईश्वरीय शक्ति से आपका कनेक्शन तो होता है, उनकी बहुत कृपा होती है आपके ऊपर, वो किसी भी मुसीबत से आपको बचाती रहती हैं। और सबसे अच्छी बात यह है दोस्तों कि आप बहुत इमोशनल हैं और दूसरों का दुख दर्द आपसे देखा नहीं जाता। किसी को भी आप परेशानी में देखते हैं तो आपका मन करता है कि उसकी मदद करें। तो इस तरह की जो आपकी भाव भक्ति है वो उससे प्रसन्न है आपके इष्ट और आपके ऊपर उनका आशीर्वाद बना हुआ है। बस आपको अगर कुछ वास्तु दोष या बहुत ज़्यादा आर्थिक तंगी आपको लगती है तो आप बस ये करें कि शाम को दीपक ज़रूर जलावें, पीतल के बर्तनों से आप पूजा करें विष्णु भगवान की। और और एक काम और आपको करना है, हर शनिवार को जाके शाम को दीपक जलाएं, सरसों के तेल का पीपल के पेड़ के नीचे दीपक जलाएं अगर संभव हो तो। और जहाँ भी आप पीने का पानी रखते हैं वहाँ पर भी शाम को दीपक जलाना चाहिए, उससे भी आपको बहुत फ़ायदा मिलता है। दोस्तों ये आपको रोज़ करना है। घर में दीपक ज़रूर जलाइए, शाम को अंधेरा नहीं होना चाहिए, अंधेरा होने के पहले आप दीपक जलाएं। सुबह शाम भगवान की आरती धूप बत्ती ज़रूर करें और कपूर जलाएं चारों कोनों में। अगर निगेटिविटी बहुत ज़्यादा है तो आप मेडिटेशन करें, ओम नाम की चैंटिंग करें। आपको बता दें कि माता रानी का आशीर्वाद भी आपके ऊपर बना हुआ है। बस आपको अपनी श्रद्धा भक्ति कम नहीं करनी है और आपका जो भविष्य है वो बहुत उज्जवल है। हर मुसीबत आपकी बड़े से बड़ी मुसीबत भी आसानी से निकल जाती है क्योंकि उस दिव्य शक्ति का आशीर्वाद हमेशा आपके साथ रहता है। अगर आप पूरी तरह से भक्ति भाव से उनकी पूजा अर्चना करते हैं तो वो बिल्कुल भी खाली नहीं जाता, वो कनेक्ट होते हैं आपसे और वो बदले में सिर्फ यही चाहते हैं कि आप भी अपना आभार उनको व्यक्त करें। आपको एहसास होना चाहिए कि आपको भी उनकी तरफ से आशीर्वाद मिल रहा है। अपनी आस्था उनके ऊपर बना के रखें। और फ्रेंड्स, सबसे बड़ी बात ये है कि कभी आप गलत काम में इन्वॉल्व ना हो। अगर आप गलत कामों में इन्वॉल्व होते हैं, उससे पैसा कमाते हैं, तो वो दिव्य शक्ति का जो आशीर्वाद है, जो उनका कनेक्शन है, वो टूट जाता है। तो गलत काम ना करें, सही मार्ग पर चलें। कुछ गलत आदतें हैं आपकी, कोई लत है आपकी जो आप आपको शारीरिक रूप से तो नुकसान पहुंचाती है, साथ ही आपकी स्पिरिचुअल जो आप पूजा भक्ति करते हैं उसमें भी विघ्न बाधा उत्पन्न करती है। तो आप कोशिश करें कि मंगलवार और शनिवार को उन गलत आदतों से आप दूर रहें, उन लत से उसको छोड़ने की कोशिश करें। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप स्वस्थ भी हो जाएंगे उससे और आप पॉजिटिव रहेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अपने स्वास्थ्य को सही रखना भी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और उस ईश्वरीय शक्ति से अगर आप कनेक्शन चाहते हैं तो आपको ये बुरी लत छोड़नी चाहिए।
एक बात और है कि झूठ बोलना बहुत गलत है, तो किसी भी अपने करीबी से, दूर का हो कोई या आपके दोस्त हों, किसी से भी आप झूठ ना बोलें, हमेशा सत्य मार्ग पर चलेंगे। आपके अंदर बहुत अच्छी बातें हैं, आप उन पर, उनको बढ़ाएं, उन पर फोकस करें और आपकी जो श्रद्धा भक्ति उससे आपके इष्ट बहुत प्रसन्न हैं। तो चिंता करने की बात नहीं है, बहुत अच्छा है आपका भविष्य, आपको जो भी समस्याएं हैं वो भी दूर हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स, हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं। कमेंट बॉक्स में राधे राधे लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। जय माता दी के जयकारे लगाएं। अपने इष्ट के जयकारे लगाने मात्र से ही हमारे जीवन के सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि उन्हें भी ये अच्छी जानकारी मिल सके। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी, जय श्री कृष्णा।